दोस्तों crypto currency YouTube channel trade for profit में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त Nizam. bitcoin की इस अर्जेंट अपडेट में बात करेंगे कि bitcoin के प्राइस में गिरावट देखने को मिली है, आगे क्या हो सकता है, ये गिरावट और कंटिन्यू होगी या आगे मार्केट यहाँ से रिकवर करना स्टार्ट कर देगी। तो वीडियो को ध्यान से देखना, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। चलो वीडियो को करते हैं स्टार्ट। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं कि डेली चार्ट पर मैंने जिस तरीके से बताया था कि इक्यावन हज़ार पाँच सौ और इक्यावन हज़ार दो सौ यानी fifty one thousand two hundred, fifty one thousand five hundred के ऊपर हम गए, फिफ्टी थ्री थाउजेंड तक हम गए लगभग, ठीक है। लेकिन आज के दिन ये बेरिश एक कैंडल बड़ी बनी है, लेकिन अभी इसकी क्लोजिंग नहीं हुई है। इसकी क्लोजिंग होगी सुबह साढ़े पाँच बजे। तो अभी फ़िलहाल अगर हम देखेंगे तो हमने जो ये प्रीवियस हाई था और इसके ऊपर आकर एग्जैक्ट सपोर्ट लिया है। जिस तरीके से देखो एक ब्रेकआउट की कंडीशन होती है ना कि ब्रेकआउट होता है, लेवल रिटेस्ट करने आता है, तो मे भी ये वो भी हो सकता है, ठीक है। यहाँ पर कुछ भी नहीं कहा जा सकता है क्योंकि bitcoin का एनालिसिस करना काफ़ी ज़्यादा टिपिकल काम है। इस पर आप bitcoin कब क्या हरकत कर देगा किसी को नहीं मालूम। देखिए कल भी एक बड़ी कैंडल बनी थी, इसमें प्राइस गिरा था, लेकिन उसके बाद तुरंत मार्केट ने रिकवर किया और मार्केट ऊपर गई थी। अभी फ़िलहाल देखो यहाँ पर ये हाई था, यहाँ पर सिंपल समझना, परेशान मत हुआ करो, ठीक है। इसने आकर इस मतलब परसों की कैंडल और कल की कैंडल ने इसको तोड़ा। मैं फिर से दिखा देता हूँ, देखो ये हाई था, अगर हम इस तरह की एक लाइन यहाँ पर लगा देंगे तो इस हाई का ब्रेकआउट हुआ, दो कैंडल इसके ऊपर बनी। आज की कैंडल एक बड़ी बेरिश बनी, लेकिन अभी इस लेवल के नीचे नहीं गई, यानी कि पिछला जो हाई था, इसका पिछला हाई अगर हम देखेंगे तो लगभग फिफ्टी थाउजेंड समथिंग था, यहाँ पर हम देखेंगे तो फिफ्टी थाउजेंड फाइव हंड्रेड के आसपास था, ठीक है। और उसके बाद अभी भी देखो मार्केट फिफ्टी वन के थाउजेंड के ऊपर ट्रेड कर रही है, तो इसका मतलब यहाँ पर हो सकता है मे बी करेक्शन है, रिटेस्ट कर रहा है प्राइस, तो ये भी हो सकता है। अगर ये, अ, फिफ्टी थाउजेंड फाइव हंड्रेड को ब्रेक करके नीचे और आता है, जैसे फोर्टी नाइन थाउजेंड आ जाए, फोर्टी एट थाउजेंड आ जाए, तब तो डरने वाली बात है। लेकिन फ़िलहाल मुझे ऐसा लगता नहीं है, क्योंकि हम, अ, टू हंड्रेड पीरियड के ऊपर हैं और एक क्रॉस ओवर बन चुका है और ट्वेंटी पीरियड के भी ऊपर हैं, ठीक है। तो इस तरीके के देखो प्राइस कभी भी एक साथ हो तो चलता नहीं है कि बिल्कुल एकदम सीधा ऊपर निकल जाए, प्राइस जिगजैग करता हुआ चलता है। आज के दिन दो दिन अगर मार्केट बुलिश रही तो एक दिन बेरिश रही, इस तरीके से चलता है। यहाँ पर आप देखोगे तो काफ़ी दिन दिखेगा कि एक दिन मार्केट बुलिश थी, तीन चार दिन बेरिश रही, फिर तीन दिन बुलिश रही, ठीक है, फिर तीन चार दिन बेरिश रही, साइडवेज रही, ठीक है, इस तरीके से मार्केट चलती है। अब चलो यहाँ से चलते हैं थर्टी मिनट के चार्ट पर, वहाँ समझते हैं डेली के अपडेट जिस तरीके से करता हूँ। हालांकि मॉर्निंग मैंने अपडेट की थी, फिफ्टी थ्री थाउजेंड टच भी हुआ था जाकर, और फिफ्टी थ्री थाउजेंड अगर ब्रेक होता आज के दिन तो हम फिफ्टी फोर ईजिली पहुँचते, उसके ऊपर फिफ्टी सेवन तक भी हमारे पास टारगेट थे। फिलहाल यहाँ पर आप देखो हमें सिनेरियो के हिसाब से मार्केट का जो सिनेरियो अभी चल रहा है उसके हिसाब से देखना है। तो थर्टी मिनट को हम क्लिक करते हैं, देखो थर्टी मिनट के चार्ट पर यहाँ पर ये इस तरीके की कंडीशन बनी जो कि बेरिश थी और यहाँ से मार्केट गिर गई। देखो जिस चीज़ का मुझे थोड़ा सा डर समझ में आ रहा था वो चीज़ हुई, मैं चार्ट पर दिखाता हूँ। देखो इस तरह से प्राइस अगर गौर से देखोगे, जब नीचे यहाँ पर एक डबल बॉटम लगाने के बाद ऊपर आया है, इसके आकर इसने गिरा तो ट्वेंटी पीरियड को सपोर्ट लिया, फिर ऊपर गया, फिर गिरा, फिर ट्वेंटी पीरियड को सपोर्ट लिया, फिर ऊपर चला, फिर गिरा, तो देखो फिर ट्वेंटी पीरियड का सपोर्ट ले रहा है। आधी टेंशन दूर हो गई होगी मेरे भाई आप लोगों की। घबराने का नहीं, चार्ट को श्रिंक कर लिया करो। चार्ट को मैं पचास बार बोल रहा हूँ कि चार्ट को श्रिंक कर लिया करो, उसके बाद आपको स्थिति खुद साफ हो जाएगी। अभी देखो यहाँ पर राइज लग सकता है मेरे हिसाब से। अब यहाँ से इस पॉइंट से मार्केट रिकवर कर सकती है धीरे धीरे। तो यहाँ पर अभी फ़िलहाल देखो फ़ौरन कुछ नहीं हो जाएगा कि एकदम से सडन यहाँ पर गिरी और इस तरह से एकदम से ऊपर चली गई, ऐसा तो होगा नहीं। ऐसा होता भी है bitcoin के प्राइस में, सडन एक बड़ी बड़ी कैंडल्स बन जाती हैं, ग्रीन रेड। लेकिन अभी फ़िलहाल यहाँ पर थर्टी मिनट में हमें ये मान के चलना है कि इस पॉइंट पर हमें ट्वेंटी पीरियड का सपोर्ट मिला है और जिस तरीके से दो बार इस तरीके से bitcoin का प्राइस ऊपर गया तो मे भी यहाँ से ऊपर जा सकता है। अब ये और बात है कि हमारी किस्मत अगर ख़राब हुई तो हम टू हंड्रेड पीरियड के नीचे अगर इस लो को हमने तोड़ा इस तरह से, तो इस तरह से मार्केट नीचे भी आ सकती है। देखो दोनों कंडीशन होती है मार्केट में, हंड्रेड परसेंट प्रेडिक्शन किसी की भी राइट नहीं होती है। फिलहाल यहाँ पर जो सिनेरियो समझ में आ रहा है, मुझे ऐसा लग रहा है कि प्राइस थोड़ा सा ऊपर जा सकता है और इस तरह से जिगजैग करता हुआ, कोई बड़ी बात नहीं, इस हाई को भी तोड़ने आ सकता है। अब चलो यहाँ पर लेवल्स को लगाते हैं और समझने की कोशिश करते हैं कि ऐसा आगे जो मतलब हमें अगर यहाँ से ऊपर जाता है तो क्या-क्या लेवल दिखाता जाएगा, ठीक है। क्योंकि यहाँ पर जो इतनी बड़ी गिरावट हुई है इसने bitcoin के जो मैंने सुबह के वक्त एनालिसिस किया था वो सारे समीकरण उसने चेंज कर दिए। अब नए समीकरण हमें चार्ट पर बनाने होंगे जो आपके सामने मैं रखने की कोशिश करता हूँ। उससे पहले एक चीज़ और समझ लो, मुझे इस चीज़ का डर था कि अगर ये इस तरीके की हरकत कर सकता है bitcoin, देखो कैसे मैं दिखाता हूँ। अगर यहाँ से हम देखेंगे तो हमें सपोर्ट मिलता चला जा रहा है और यहाँ से अगर हम देखेंगे एक ट्रेंड लाइन को लगाकर तो हमें रेजिस्टेंस भी मिल रहा है। इसीलिए दोस्तों मैंने सुबह बोला था कि फिफ्टी थ्री थाउजेंड का लेवल अगर ब्रेक होगा तो फिफ्टी फोर थाउजेंड तक ईजिली पहुँचेंगे, ठीक है। क्योंकि bitcoin के लिए थाउजेंड यूएसडीटी का ऊपर की तरफ पार करना कोई बड़ी चीज़ नहीं है। एक घंटे के अंदर, आधे घंटे के अंदर भी bitcoin इसको पार कर सकता है, इतनी कैपेबिलिटी है bitcoin में। अब यहाँ पर देखो कुछ समझ में आ रहा है, बन गया एक चैनल। मैंने यहाँ पर कोई ट्रेंड लाइन का यूज़ नहीं किया जो ट्रेडिंग व्यू की तरफ से दी जाती है। मैंने यहाँ पर सिंपल आपको जो ड्राइंग के मार्कर हैं उसके ज़रिए मैंने यहाँ पर आपको दिखा दिया। देखो मैं बिल्कुल देसी बंदा हूँ, मैं ज़रूरी नहीं है मुझे ट्रेडिंग करने के लिए सेटअप चाहिए, क्योंकि मेरे आउटडोर में मेरा वर्क होता है, मैं अपने ऑफिस वगैरह में कम होता हूँ, बाहर ज़्यादा रहता हूँ, तो ये मोबाइल साथ देता है मेरा। बाकी जब मैं अपने डेस्कटॉप पे होता हूँ तो डेस्कटॉप पर या लैपटॉप पर, लेकिन ज़्यादातर यहाँ पर देखो मुझे उस वक्त मार्केट गिरी, कुछ फ्यूचर में ट्रेड था मेरा वो लॉन्ग का, वो भी उसमें भी तो कुछ लॉस हुआ, थोड़ा बहुत, ज़्यादा नहीं हुआ, स्टॉप लॉस लगा हुआ था तो हिट हो गया, ठीक। उसके बाद मेरे कान खड़े हुए कि भाई ये क्या, तो मैंने जब इसको देखा ध्यान से, हालांकि ये देखो सुबह ये ट्रेंड लाइन मैंने एक लगा कर देखी थी और मुझे लग रहा था कि 50, देखो यही चैनल का ब्रेकआउट अगर होता ना तो 54, 57 और ऊपर पहुंचने की कोशिश करते, लेकिन ये ब्रेक हुआ नहीं, यहाँ से मिल गया रिजेक्शन और मार्केट आ गई नीचे। तो नीचे आई, घबराने की ज़रूरत नहीं है, अपने बाइंग जोन पर आ गई है। अब इसका अगर ब्रेकडाउन हो जाता है इस तरह से तो फिर हम नीचे जा सकते हैं। आई बात समझ में? अगर इसका ब्रेकडाउन हो जाता है तो हम नीचे आ सकते हैं। फिलहाल प्राइस देखो काफ़ी वक्त से आधे घंटे के चार्ट पर एक चैनल में ट्रेड कर रहा है, तो मैं भी यहाँ से इस तरह से ये चैनल हमने बनाया इस तरह से, और यहाँ से ऊपर जा सकते हैं मार्केट। तो ये जो स्टाइल मैं अभी आपको दिखा रहा हूँ ना, ये जो मतलब बिना कोई टूल लिए यहाँ पर मैं जो हाथ से ड्राइंग कर रहा हूँ, इस तरीके के जब मैं आउटडोर होता हूँ, कहीं पे कोई काम कर रहा होता हूँ, थोड़ा सा खाली वक्त मिलता है, तो इसी तरीके से पैटर्न क्रिएट करता हूँ और समझ में आ जाता है मार्केट कि मार्केट अब किस दिशा में जाने वाली है। तो घबराओ नहीं, यहाँ से मार्केट में राइज मिल सकता है। अब यहाँ पर आपका वक्त ज़्यादा नहीं ख़राब करूँगा, लेवल्स बता देता हूँ कि लेवल्स क्या हो सकते हैं। अगर प्राइस ऊपर जाता है तो लेवल्स किन किन लेवल पर ऊपर जा सकता है। अब देखो दोस्तों, यहाँ पर जो ये येलो कलर की एक लाइन, दूसरी लाइन, तीसरी लाइन, ठीक है, 51,200 यानी जो प्रीवियस ये हाई था, ठीक। उसके बाद ये इसका सपोर्ट, जहाँ पर bitcoin ने आज सपोर्ट लिया, अगर इसको तोड़ता है तो यहाँ पर भी सपोर्ट ले सकता है 49,400 पर। ये हो गई नीचे की बात। लेकिन हम मैंने क्या बोला, मार्केट यहाँ से रिकवर कर सकती है, तो रिकवर में आपको क्या क्या लेवल दिखा सकती है। देखो अभी तो फिलहाल ये येलो लाइन के आसपास प्राइस खड़ा है, तो इसके ऊपर का लेवल है 51,400, शॉर्ट टर्म के लेवल है, और यहाँ पर 52,000, ये एक जोन बनी हुई है, काफ़ी इंपॉर्टेंट होगी bitcoin के प्राइस के लिए। अगर इसको पार करता है तो 52,500, 53,000, और 53 को ब्रेक करता है तो आप सभी को मालूम है 54,000। उसके बाद की बात कल सुबह कर लेंगे। अभी फ़िलहाल देखो अभी काफ़ी वक्त बाकी है कल की डेली कैंडल क्लोज होने में। अब यहाँ पर समीकरण बन रहे हैं, सेंटीमेंट बन रहे हैं मार्केट के ऊपर जाने के। तो यहाँ पर जो डेली चार्ट पर अगर हम प्रीवियस हाई, यानी कि ये जो प्रीवियस हाई था bitcoin का जिसको तोड़ के प्राइस ऊपर आया था, उसके ऊपर ही क्लोज कर सकते हैं, ठीक है। तो घबराने की ज़रूरत नहीं है। फिलहाल बस ये दुआ करना कि ये लेवल तक मार्केट ना आए और इस लेवल को ब्रेक ना करे, बस ये दुआ करना। फिलहाल यहाँ पर सिम्टम थोड़ा सा बुलिश है, मार्केट ऊपर रिकवर कर सकती है, बहुत बुलिश नहीं कहा जाएगा, फिर भी यहाँ पर मार्केट रिकवर कर सकती है। 51,000 को अच्छे से होल्ड किए हुए मार्केट नीचे गई थी, उसके 50,500 तक गई थी, लेकिन इसने अपने प्रीवियस हाई को जाकर टेस्ट किया और ऊपर चलने की कोशिश की है। अगर यहाँ पर ध्यान से देखोगे मेरे भाई, अगर यहाँ पर ध्यान से देखोगे तो एक डब्लू पैटर्न भी इस तरह का दिख जाएगा, जिसको बोलते हैं डबल बॉटम, और अगर सपोर्ट पे बनता है तो बुलिश होता है। बस यही अपडेट है आप लोगों के लिए और यही लेवल्स हैं जो यहाँ पर मैंने बताने की कोशिश की। घबराना बिल्कुल नहीं। अगर ओखली में सर दे दिया है तो मूसल से डरने की ज़रूरत नहीं है, अब तो पड़ना तय है। अगर डर लोगे तो भी पड़ेगा, नहीं डरोगे तो भी पड़ेगा, सीधी बात है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा देखना, फॉलो करना इसको। बाकी जो ऑल्ट कॉइन्स हैं होल्ड रखना, किसी भी को पैनिक में आकर सेल करने की ज़रूरत नहीं है, ये कोई बहुत बड़ी गिरावट नहीं कही जा सकती, ठीक है। तो चलो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि अपडेट पसंद आई होगी और आपको थोड़ा सा आपकी टेंशन भी दूर हुई होगी। बाकी तो देखो ट्रेडिंग एक रिस्की गेम है मेरे भाई, अगर यहाँ पर अर्निंग होती है तो लॉसेज भी होते हैं। तो चलो नेक्स्ट अपडेट में मिलता हूँ, जब तक के लिए मुझको इजाज़त दो। जय हिंद, जय भारत।